तो इधर हम बना लेते हैं अचारी पुलाव जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो इधर आपको तेल ले लेना है, तेल और थोड़ा सा इधर घी भी डाल दी हूँ मैं। इसके बाद ये जब गर्म हो जाएगा ना तो कड़ी पत्ता डाल देंगे और इधर जीरा डाल देते हैं, अदरक लहसुन मिर्च का पेस्ट डाल देंगे। इधर आप लहसुन और प्याज स्किप कर सकते हैं। उसके बाद इसको डालने के बाद ना थोड़ा सा भून लेंगे हम इधर। तो जब ये हल्का सा भुन जाएगा ना तो इसमें हम डाल देंगे गैस को धीमा करके, इसमें हम डाल देंगे कुछ सूखे मसाले। पहले प्याज डाल देंगे। तो ये मैं एक प्याज ले ली थी, इनको ऐसे पतले पतले लंबे से कट कर लिए हैं। तो प्याज को भी हम पहले हल्का सा भून लेते हैं। जब प्याज हल्का सा भुन जाएगा ना तो इसमें हम डाल देंगे सूखे मसाले। सूखे मसाले के लिए इधर हम ले लेंगे बेसिक मसाले जो होते हैं, बस वही, ज़्यादा कुछ ऐसा नहीं ऐड करना है इसमें। तो ये देखिए प्याज भी हो गया है, भुन गया है। तो अब इसमें हम डाल देते हैं। तो सबसे पहले गैस को धीमा कर लेंगे हम और मसाला हमारा सूखा वाला जल जाएगा। तो सबसे पहले इधर हम डाल देंगे ये कसूरी मेथी, उसके बाद ये डाल देते हैं काश्मीरी लाल मिर्च, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर। तो ये धनिया पाउडर भी डाल देंगे, हल्दी पाउडर भी डाल देते हैं इधर और इसको मिक्स कर लेंगे। अगर आपको लगे कि आपका मसाला जल रहा है तो थोड़ा सा आप इधर पानी डाल सकते हैं। तो मसालों को भी थोड़ा सा भूनेंगे, उसके बाद डाल देंगे हम टमाटर। तो इधर मैं दो टमाटर ली थी जिनको मैं छोटे छोटे ऐसे कट कर ली हूँ और इसमें डाल देंगे नमक, जिससे टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। इसको मिक्स कर लेते हैं। तो बस ये थोड़ा सा शक्कर डाल देते हैं, हल्का सा ही, ज़्यादा नहीं, टेस्ट अच्छा आता है। एक बार ज़रूर ट्राई करना, इस प्रकार से आपको बहुत पसंद आएगा। और इसको मिक्स कर लेंगे हम। उसके बाद इसमें हम और भी चीज़ें ऐड करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम इधर डाल देंगे आलू। कच्ची आलू जो है उनको मैं ऐसे कट कर ली थी, तो इधर दो आलू ले ली हूँ। इसको भी डाल के मिक्स कर लेंगे और सोयाबीन की बड़ी भी डाल देते हैं। उसको गर्म पानी में उबाल ली थी थोड़ा सा, तो अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। उसको पानी निचोड़ लेना है और डाल के इसको भी भून लेंगे हम। सोयाबीन की बड़ी को भी भून लेते हैं। जब ये भी भुन जाएगा अच्छे से मसाला तो इसमें हम डाल देंगे चावल। चावल को मैं अच्छे साफ़ कर ली थी पानी से और थोड़ा रख दी थी दस से पंद्रह मिनट के लिए। उसके पहले मैं डालने वाली हूँ इधर अचार का मसाला, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा अचारी पुलाव में। तो ये मसाला डाल देंगे हम एक चम्मच भर के और इसको भी मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे चावल।
तो ये चावल को मैं गला के रख दी थी दस से पंद्रह मिनट के लिए तो डाल देते हैं चावल। इसको भी थोड़ा सा हम भून लेंगे पहले तो। तो पहले हम भूनेंगे ऐसे सब्ज़ी के साथ मतलब मसालों के साथ में भूनेंगे चावल को भी। फिर उसके बाद इसमें हम पानी डाल देते हैं। तो पानी आपको इतना डालना है कि ये चावल है ना जो डूब जाए, बस ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि चावल हम पहले से गला के रखे हुए थे तो ज़्यादा पानी नहीं लगेगा। बस इतना आपको डालना है ना कि मतलब जो चावल है वो डूब जाए मतलब दिखे नहीं, ऐसा डालना है। मतलब ज़्यादा नहीं नहीं तो वरना ये आपकी खिचड़ी बन जाएगी। तो ये चीज़ बिल्कुल ध्यान देना। देखिए, पानी में इतना ही डाल रही हूँ और इसको ना आप ढक के एक सीटी हम लगा देंगे। तो एक सीटी ही लगाना है, एक सीटी में बहुत ही अच्छे से पक जाता है चावल। तो ये देखिए, एक सीटी हो गई, हो जाएगी अब। तो ये देखिए हो गई है। अब हम निकाल लेते हैं, देख लेते हैं। तो ये देखिए हमारा जो पुलाव है वो रेडी हो गया है। मैं आपको दिखाती हूँ कितने अच्छे से रेडी हुआ है, बिल्कुल भी गीला नहीं हुआ है पुलाव हमारा। तो ये देखिए, एक बार ज़रूर ट्राई करना इस प्रकार से बहुत पसंद आएगा आपको। तो रेडी हो गया है, निकाल लेते हैं हम प्लेट में। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे ना तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना फ्रेंड्स। मेरा वीडियो देखने के लिए thank you so much. Okay friends, bye, take care.